तो क्या हाल है भाइयों के? आज मैं तुम लोग को कुछ ऐसे विचित्र बंदों से मिलाने वाला हूँ जिनसे मिलने के बाद भाई तुम खुद बोलोगे कि भाई ये तो बहुत गंदे तरीके से हमारा तोड़ गए। दिल। मतलब भाई ये लोग इतने बड़े डिज़ाइन लोग हैं कि भाई तुम्हारे जज्बातों के साथ खेल जाते हैं। मतलब भाई कलाकृतियाँ तो भाई इनमें कूट कूट के इतनी भरी हुई हैं कि भाई इनको कलाकृति दिखाने के लिए सिर्फ़ यूट्यूब शॉर्ट्स मिलता है। और ये उन्हीं कुछ चुनिंदा लोगों में से जिन्होंने भाई पूरी Free fire की कम्युनिटी को बिगाड़ के रखा है यूट्यूब पे। और ऐसे में क्या तुम्हारे दोस्त तो नाते और भाई तुम्हारे पर हंस के चले जाते कि भाई बच्चों का गेम है भाई पबजी वाले सीओडी वाले। मतलब भाई मैं तुमको ये क्रिएटर्स के नाम गिनाऊँगा ना यार, तुम खुद बोलोगे कि भाई हम कैसे क्रिएटर्स को फॉलो करने लग गए थे। और कोई छोटे मोटे क्रिएटर्स का इसमें नाम नहीं लेने वाला हूँ। मैं नाम लूँगा सीधे पाँच मिलियन दस मिलियन वाले क्रिएटर्स का, जिनके व्यूज़ तो भाई लाखों करोड़ों में आएँगे, लेकिन कमेंट्स आएँगे दो सौ, तीन सौ, वो भी भाई सिर्फ़ स्पैम कमेंट और इनके स्पैम कमेंट्स भी वैसे वाले होते हैं कि जो मेरी कमेंट को लाइक करेगा, उसके भैया माँ बाप तो सालों तक जिएँगे। अरे भैया, तू भगवान से क्या पुश्तों पे लिखवाया के लाया है? लेकिन नहीं, ये तो भैया अचीवमेंट कहलाता ना यार कि यूट्यूबर के इस पे भाई इतने करोड़ों व्यूज़ आ गए, लोग कमेंट्स थोड़ी देखेंगे, क्योंकि जनता तो बच्चे हैं, उनमें थोड़ी अकल होगी। और जिनको तुम बच्चे कहते हो ना, वही नौ दस साल की ऑडियंस का अब तुम आजकल का जान के गए दिमाग देखो। मतलब भाई उनको ये तक पता होगा कि भाई ज्ञान गेमिंग कितना कमाता है, total gaming कितना भाई लोगों का काट के कमा रहा है। मतलब भाई लोग, मैं आपको बताता हूँ, ये लोगों का जो ये जो डिज़ाइन बना है ना, ये भाई पूरा का पूरा भाई मैं टीवी में इतनी बार देख चुका हूँ। मेरे को इनके वीडियो शॉर्ट इतने ज़्यादा रिकमेंड हुए हैं कि भाई अब मैं तुमको क्या ही बोलूँ यार अब। और इन लोगों का एक लेवल अपग्रेड तो उस दिन हो गया था जिस दिन भाई इन्होंने अपनी आवाज़ के साथ खेलना शुरू कर दिया था। नहीं मतलब भाई वॉइस ऑफ़ इंडिया तो भाई मेरे को इनका ही लगने लग जाता है कि भाई इंडियन आइडल में तो कल को भाई ये लोग ही आ जाएँगे। अभी भी बहुत लोगों को समझ में नहीं आ रहा होगा कि भाई मैं क्या बोल रहा हूँ। चलो मैं तुमको बताता हूँ। ये है गाइज़ मेरी नॉर्मल आवाज़ जो आप लोग इतनी देर से सुन रहे हो, है ना? अब इसी आवाज़
को मैं ऐसा भी कर सकता हूँ।
एंड इसी आवाज़ को
मैं ऐसा भी कर सकता हूँ।
अंतर पता है दोनों में क्या है? सिर्फ़ और सिर्फ़ एक इक्वलाइजर की पिच का। एक में मैंने पिच को हाई कर दिया, एक में मैंने पिच को लो कर दिया। एंड आप लोगों के लिए पहचानना मुश्किल हो जाएगा कि ये आवाज़ एक ही बंदे की है। एंड गाइस इसे ट्रिक का ये लोग बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करने लग गए हैं कि भाई तुम इनके सब्सक्राइबर काउंट से एक बार देख तो लो, पाँच मिलियन, छह मिलियन, आठ मिलियन, दस मिलियन, ग्यारह मिलियन तक हो चुके हैं। और ये एक ऐसा कांड भाई इन्होंने किया है ना कि भाई एक शॉर्ट क्रिएटर जो कि सिर्फ़ फैक्ट्स एंड न्यूज़ से रिलेटेड वीडियो बनाता है ना, जो शॉर्ट्स बनाता है, उस बंदे को आज रोस्ट करना पड़ रहा है। इस कंडीशन पे भाई मुझे इन्होंने ला दिया है। नहीं मतलब भाई मैं ऐसी हालत भाई मेरे से तो नहीं दिखाएगी यार कि भाई Free fire कम्युनिटी के लोग ऐसी हालत करके छोड़ देंगे। मतलब भाई इनके शॉर्ट से गाइस तुम कंपेयर करोगे ना, तुमको भाई total gaming का एक दो साल पुराना गेम प्ले ज़्यादा पसंद आ जाएगा। चलो अब यहाँ पर ही अब हम लोग ना इनके सरदार की बात करते हैं डायरेक्ट बॉस की, जो कि भाई मेन बंदा है। जो गाइस फ़र्स्ट नंबर पर आता है, वो बंदे का नाम है Nitin free fire Nitin F F तुमने भी ये बंदे का शॉर्ट भाई कभी ना कभी भाई गलती से स्क्रॉल करके देख तो लिया ही होगा। नहीं मतलब भाई ये बंदे का बस एक ही ए टू जेड काम है ऑडियंस को लॉबी में लेके जाओ एंड अपने तीन चार दोस्तों के साथ भाई टाइम पास करना शुरू कर दो, ऐसी वैसी बातें करो। अब तुम सोच रहे हो कि भाई ये चीज़ कैसे कनेक्ट हुई, चलो अब मैं तुमको बताता हूँ। इसके भाई ये तीन चार जो दोस्त है ना, वो बस खाली खड़े रहेंगे, वो भाई आवाज़ देने का काम नहीं करेंगे। आवाज़ देने का काम भाई ये अकेला बंदा ही कर लेगा, नीति नहीं भाई पूरा काम कर लेगा।
मतलब भाई एक बंदा पहले अपनी वो नॉर्मल आवाज़ में बोलेगा जो कि नितिन Free fire की आवाज़ दिखलाएगा एंड उसके बाद फिर उसके किसी दोस्त की आवाज़ के लिए कम पिच कर देगा, उसके और किसी दोस्त के लिए ज़्यादा पिच कर देगा और वॉइस वो एक ही बंदा दे रहा है, लेकिन लगता हमको ऐसा है कि भाई अलग अलग बंदे बोल रहे हैं भाई इन सब में। कभी शायरी हो जाएगी भाई की कभी कुछ और हो जाएगा। और मैं तुमको बताता हूँ, ये बंदा भाई सिर्फ़ अकेला टीम में नहीं है। मतलब भाई ये बंदे की तीन चार दोस्तों की बिग बॉस से भी भयंकर वाली मंडी चलती है। एंड लेवल की तो भाई तुम बात भी मत कर लो, ये बंदे का लेवल तो मैंने उस दिन देखा था जब भाई इसका दोस्त इसको गिफ्ट करता है एक स्कैनर और उसमें भाई कॉन्ग्रेचुलेशन लिखता है कि कॉन्ग्रेचुलेशन भाई टेन मिलियन हो गए तुम्हारे। अबे टेन मिलियन हो गए, कोई ढंग का तो भेज दे भाई, स्कैनर भेज रहा है, दस डायमंड में मिलता वो आजकल। डायमंड में भी नहीं भाई, गोल्ड में भी नहीं, आजकल तो भाई फ्री फंड में निकल जाता है। तुम लॉग इन तो कर लो भाई, स्कैनर तुमको सौ मिल जाएँगे Free fire में। चलो तुमको मैं थोड़ा सा ना एक मतलब क्लिप तो नहीं दिखा सकता हूँ, नहीं तो ये भाई साहब तो कॉपीराइट कर देंगे कि भाई वीडियो हट जाएगा ये एस्पेन भाई का। और बस मिशन सक्सेसफुल फिर तो। इन लोगों के शॉर्ट की पता है स्टार्टिंग कैसे होती है?
अरे अरे नितिन भाई ये देखो मुझे एक बंदे ने चैलेंज किया है।
अरे तो उसकी हिम्मत कैसे होगी मेरे भाई को चैलेंज करने की? नहीं मतलब भाई तुम बता दो यार, ये तुमको भाई मज़ा आया क्या कुछ सुन के? वो गाइस मेरी आवाज़ है, लेकिन मैंने उसको इतनी ज़्यादा एडिट करती है कि तुमको लगेगा कि हाँ भाई अलग अलग बंदी की आवाज़ है। एंड ये कलाकृति सिर्फ़ 10.5 मिलियन वाला नितिन ही दिखा रहा है, इसके साथ का एक और मेंबर पे आते हैं। तुमको क्या लगता है मैं इतनी देर से वो फैक्ट फायर की बात कर रहा हूँ तो मैं यूँ ही कर रहा हूँ? आ जाओ फैक्ट फायर पे भी। तो भाई अब ये फैक्ट फायर की अगर मैं बात करने पे आऊँ ना यार तुमसे, तो भाई फैक्ट फायर का काम बस नितिन से थोड़ा सा नीचे लेवल का है और उसी लेवल के हिसाब से ये बंदे के सब्सक्राइबर भी सिर्फ़ 6.35 मिलियन है। नहीं ये तुम लोगों के लिए भाई कम होंगे, मेरे लिए नहीं है। वो भी एक ऐसे चैनल के लिए जिसका मुझे तो नहीं लग रहा है कि भाई ये लोग बहुत हटके हमको क्वालिटी कंटेंट ला के दे रहे हैं। मतलब भाई कुछ ऐसा हटके ला के करो ना यार कि हमको भी लगे कि नहीं भाई ये बंदा हमको कुछ वैल्यू प्रोवाइड कर रहा है तो हम इसको सब्सक्राइब कर रहे हैं। और इसी श्रेणी में तुम लोग एक और बंदे को ले सकते हो, हेक्सन प्रो गेमिंग। ये बंदे के फैक्ट फायर से तो ज़्यादा ही सब्सक्राइबर है, 7.23 मिलियन। और इनका भी वही सेम काम है, अपनी पिच के साथ भाई बस खेल रहे हैं, उंगली कर रहे हैं, भौरा अपना शांत कर रहे हैं। नहीं मतलब भाई तुम में इतना ज़्यादा ही भौरा है तो भाई किसी बड़े क्रिएटर के लिए थोड़ा भाई एडिटिंग की स्किल अपनी दिखा दो, थोड़ा पैसा कमा लो ऐसे करके, कम से कम तुम्हारी थोड़ी मेहनत तो दिख जाएगी। अब भाई ये हेक्सन प्रो के बारे में भाई मेरे को तो कुछ भी नहीं बोलना है, तुम यही मान लो भाई जो मैंने फैक्ट फायर का बोला है ना, ये बंदा भी सेम लेवल पे चलता है। चलो मैंने सोचा तो नहीं था बट गाइस एक और बंदे को लपेटने का मूड तो गाइस हो ही रहा है। याद ही होगा तुमको माँ की कसम देने वाला। अरे हाँ हाँ एक्सपर्ट गेमिंग, मतलब भाई का चैनल ज़रूर भाई बैन हो गया है, लेकिन अभी तक इनका जोश नहीं गया है। मतलब मुझे तो यकीन नहीं होता कि जो बंदा तुमको, अरे हाँ हाँ तुमको ही आईने में जाके देख लो, इमोशनली ब्लैकमेल कर रहा है, तुम लोग उसको क्यों सपोर्ट कर रहे हो भाई? डिसलाइक करके आओ ना यार वो बंदे को। मतलब भाई मुझे तो शर्म आती है कि यार Free fire कम्युनिटी, हमारी कम्युनिटी के लोग ऐसा कैसे कर सकते हैं कि तुम ऐसे बंदे को जाके, एक ब्लैकमेलर को जाके तुम लोग सपोर्ट करके आ रहे हो। ये बंदे का अगर एक करोड़ की बजाय वही चैनल अगर इसका सिर्फ दस हजार का होता ना और बैन होता तो भाई मुझे अच्छा लगता कि नहीं भाई लोगों ने मतलब कि समझा है कि हमारे साथ क्या हो रहा है। तो मेरी हाथ जोड़ के बस तुम लोग से एक ही विनती है मेरे भाई, थोड़ा सा संभल जाओ, थोड़ी सी बुद्धि ले आओ अपने अंदर कि क्या सही है क्या गलत है। और जिस दिन तुम समझ गए ना उसी दिन ये Free fire की गरेना भी समझ जाएगी, इनको भी अक्कल आ जाएगी कि भाई Free fire को कैसे लाना है। अब चलो मैं तुम लोग को एक आखिरी बंदे से मिलाता हूँ जो कि भाई वैसा लगता है बैच 99 का फूफा का छोरा लगता है मेरे को तो। नहीं मतलब भाई ये बंदे ने अपनी आवाज को एग्जैक्ट बैच 99 की आवाज बना रखा है। मैं अगर तुमको दोनों की आवाज एक टाइम पे सुना दूं ना तुम दो पल के लिए तो कंफ्यूज हो जाओगे कि भाई बैच 99 कौन है। मतलब ये बंदे के 6.25 मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं एंड मैं मानता हूँ ये बंदा कंटेंट भी थोड़ा ठीक ठाक ही डिलीवर करता है कि हाँ भाई ऑडियंस भी इंगेज होगी, ऑडियंस को भी थोड़ा सा लगता है कि हाँ भाई एंटरटेन हुआ है। बट यहाँ पर ही मैं तुमको बताना चाहूंगा कि भाई ये बंदा ना कॉपी पेस्ट कर रहा है, कंटेंट नहीं अपनी आवाज का कॉपी पेस्ट कर रहा है। ये बैच 99 की पूरी आदत है भाई इसने अपने ऊपर ढाल रखी है। मतलब तुम इसकी आवाज मैच करोगे ना, आवाज तो सेम है ही है, लेकिन भाई इस बंदे की हरकतें भी सेम निकलती है, जैसे कि शायरी बोलना। बैच 99 की पहचान है शायरी बोलना, वहीं पर ये बंदा भी भाई पूरी शायरी बोलता है बढ़िया सी। और हम भी फुद्दू तो है नहीं, हमको भी भाई समझ में पूरी आती है कि भाई वो क्रोम से निकली कि गूगल से निकली है। चल ठीक है मेरे भाई, तू अपनी आवाज के साथ तो खेल ही रहा है, लेकिन तेरे को क्या जरूरत है आदतें भी बदलने की अपनी। अरे भाई मेरे, अपनी पर्सनल आइडेंटिटी बनाना, अपनी खुद की एक पहचान बना। लोग तेरे को देखने आ रहे हैं, बैच 99 की फर्स्ट कॉपी को नहीं देखने आ रहे। होप करता हूँ भाई लोग मैंने जिन जिन को भी अभी तक लपेटा है ना उनका तुम लोग थोड़ा सा समझ गए होगे कि भाई ये लोग क्या कर रहे हैं एंड कैसे कर रहे हैं। एंड अगर तुम लोग नहीं समझो तो प्लीज मुझे कमेंट करके ये जरूर बताना कि भाई हमको ये पार्ट समझ में नहीं आया है। एंड मैं प्रॉमिस करता हूँ अगर मुझे एक भी कमेंट ऐसा लगता है ना कि हाँ भाई जेन्युइन है एंड इस पे मुझे बोलना चाहिए, तो उसके लिए मैं सिर्फ उस पर्टिकुलर बंदे के लिए वीडियो तो नहीं, लेकिन भाई एक शॉर्ट बनाकर जरूर से रिलीज करूंगा एंड ये मेरा प्रॉमिस है। I know कि भाई मेरी आज की जो वीडियो है उसको बहुत लोग हेट भी करेंगे, बहुत हेटर्स के कमेंट आएंगे, ये होगा वो होगा, बट मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि भाई जो जेन्युइन है वो जेन्युइन है। मेरा काम है अपनी ऑडियंस की तरफ लॉयल लेना, तो मैं तो रहूंगा। एंड जिन जिन क्रिएटर्स को मैंने आज जो लपेट लिया है ना, वो भाई तुमको अगर मुझे जो गालियां देनी दो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है। और अगर तुम में से कोई एक भी क्रिएटर अगर देख रहा है ना, तो तुमको मैं थोड़ा बोलना चाहूंगा, थोड़ा समझाना चाहूंगा कि भाई अपना अच्छा कंटेंट लाओ। ये वॉइस के मॉड्यूलेशन से तुम्हारा घर बार नहीं चल पाएगा इतना, मतलब तुम लंबी स्केल नहीं पकड़ पाओगे। अगर total gaming ने ऐसा किया होता ना तो भाई वो बंदे के भाई 3.4 मिलियन तक ही सीमित हो जाते, जितने इन लोग को हो रहे ना उतने ही हो जाते। एक सजेशन जरूर देना चाहूंगा सबको, कोई भी ऑडियंस हो, कोई भी क्रिएटर हो, कि एक अच्छा वैल्यू देखो एंड एक अच्छा वैल्यू कंटेंट बनाओ। लोगों के साथ ऐसे टाइम पास मत करो। एंड ऑडियंस के लिए स्पेशली कि आप लोग प्लीज उसी कंटेंट को पसंद करो जो कि आपको लगता है कि भाई मेरे को भाई ये बंदे ने कुछ ज्ञान की बात दी है, कुछ वैल्यू प्रोवाइड की है। बाकी तो गाइस इसी के साथ होप करता हूँ आप लोगों को मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा। एंड आप लोगों को वीडियो कैसा लगा है मुझे कमेंट कर कर जरूर से बताना। एंड अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को Like कर कर, चैनल को सब्सक्राइब कर कर, नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सेट करना तो बनता ही है यार। बाकी चलो मिलते हैं अब और किसी अगले वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय, स्टे ट्यून्ड।